नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। उसी क्रम में आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे शिक्षक पात्रता परीक्षा की और UPSC PRE 2021 नोटिफिकेशन की और उसकी कोर्ट अपडेट। सबसे पहले बात कर लेते हैं TET की, तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। जैसा कि यहाँ पर लिखा है TET में अब एक और बड़ा बदलाव, इसके बारे में मैंने कल सबसे पहले और लगभग दोपहर में एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों से बताया था कि TET में एक बदलाव होने जा रहा है कि TET अब हाई स्कूल और इंटरमीडिएट में भी लागू हो जाएगा अगली बार से, और इसके लिए एनसीटीई ने जो निर्देश हैं वो जारी कर दिए हैं। इसके बाद में एक और बड़ी सूचना है कि TET में एक और बदलाव होने जा रहा है, वो बदलाव है TET के पाठ्यक्रम को लेकर के। जिस तरीके से अभी TET का पाठ्यक्रम है, यानी कि जो प्राथमिक TET होता है और जूनियर TET होता है, प्राथमिक TET में दो भाषाएं होती हैं, पर्यावरण होता है, सीडीपी होता है। इसी तरीके से ये जो पाठ्यक्रम है इसमें बदलाव होने की चर्चा है। तो इसके लिए भी बहुत सारे समाचार पत्रों में और लगभग सभी प्रमुख समाचार पत्रों में यह सूचना है कि TET परीक्षा के पैटर्न में होने वाला है बदलाव। नीचे यह लिखा हुआ है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा के पैटर्न में बदलाव की तैयारी है, इसके लिए एनसीटीई ने एक कमेटी बना दी। आगे लिखा है कि शिक्षक पात्रता परीक्षा का पैटर्न बदलने वाला है। TET परीक्षा के पैटर्न में बदलाव नई शिक्षा नीति के तहत किया जाएगा। परीक्षा के पैटर्न में बदलाव की तैयारी चल रही है। इसके लिए national council for teachers education ने एक कमेटी बनाई है जिसका काम 31 मार्च 2021 के पहले पहले TET परीक्षा की रूपरेखा तैयार करना है। तो लगभग पूरी संभावना है कि अगली बार से जो भी TET होगा, चाहे वो प्राथमिक का हो, चाहे वो उच्चतर का हो, चाहे वो हायर सेकेंडरी का हो, चाहे भी TET में आप लोगों को बदलाव देखने को मिलेगा। बदलाव क्या होगा इसके बारे में इंतजार करना होगा। लिखा है कि इस, नई गाइडलाइन के अनुसार ही TET की परीक्षा करवाई जाएगी, यानी कि अब जो भी TET की परीक्षाएं होंगी, चाहे वो राज्यों की हो, चाहे वो केंद्र सरकार की CTET की परीक्षा हो, अब वो बदले हुए पैटर्न पर ही होगी। ये केवल इंटरमीडिएट या हाई स्कूल की TET की बात नहीं हो रही है, ये बात प्राइमरी और उच्चतर के TET की हो रही है। लिखा है राज्यों से मांगी गई है यह जानकारियां कि एनसीटीई ने राज्यों से जो जानकारियां मांगी है उसमें राज्यों का नाम और TET परीक्षा के नोडल अफसर का नाम शामिल है। राज्यों को TET का गजट नोटिफिकेशन कब आया था इसकी जानकारी देनी होगी, साथ ही संबंधित कॉपी भी देनी होगी। राज्यों को पिछले तीन साल के TET का प्रश्न पत्र भी भेजना है जिसमें दोनों पेपर फर्स्ट और सेकेंड शामिल हैं, यानी प्राइमरी और उच्चतर। और ये देखना है कि जो विद्यार्थी हैं उनको कौन सा जो भाग है वो कठिन लग रहा है, कौन सा आसान लग रहा है।
किस चीज़ को बढ़ाना चाहिए, किस चीज़ को घटाना चाहिए, बहुत सारी चीज़ों पर मंथन इस समय चल रहा है। और नीचे ये लिखा है कि उम्मीदवारों की प्रोफाइल और उनसे जुड़ी जानकारियां भी मांगी गई हैं। इसमें परीक्षा में शामिल होने और पास होने के साथ ही शैक्षिक योग्यता से भी संबंधित जानकारियां मांगी गई हैं। असल में मामला ये है कि बहुत सारे ऐसे राज्य हैं जहां पर पास होने का जो प्रतिशत है वो बहुत कम है और कुछ राज्य ऐसे हैं जहां पर पास होने वाले विद्यार्थियों की जो संख्या है वो बहुत ज़्यादा है। तो इस विषमता की जाँच होगी और आवश्यकता भी देखी जाएगी कि एक अध्यापक के लिए किन चीज़ों की ज़्यादा आवश्यकता है। यहाँ पर लिखा है कि क्या हो गया, क्या है TET की परीक्षा। लिखा है TET यानी टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट एक परीक्षा है जिसको पास करने के बाद उम्मीदवार सरकार, सरकारी शिक्षक बनने के लिए योग्य हो जाते हैं। लिखा हुआ है कि नई शिक्षा नीति के तहत TET में भी बदलाव किया जाएगा और इसके संबंध में एनसीटीई ने उन राज्यों से 15 फरवरी तक शिक्षक पात्रता परीक्षा की रिपोर्ट मांगी है जहां पर हाल ही में परीक्षा का आयोजन किया गया था। देखा जाएगा कि किस तरीके के वहां के छात्र हैं और उस तरीके के जो छात्र हैं वो कितने प्रतिशत पास हो पा रहे हैं या पास नहीं हो पा रहे हैं, उसी हिसाब से पूरा जो पाठ्यक्रम है वो अब TET का बदल दिया जाएगा। इसके लिए छात्रों को अब होशियार रहना होगा और सतर्क रहना होगा। यहाँ पर लिखा कि एनसीटीई ने परीक्षा में पूछे गए प्रश्नों के पैटर्न और शामिल होने वाले परीक्षार्थियों की जानकारी भी मांगी है राज्यों से, कि साथ ही सफल हुए अभ्यर्थियों की संख्या सहित कई अन्य बिंदुओं पर विभिन्न राज्यों से रिपोर्ट मांगी है। और गौरतलब है कि नई शिक्षा नीति में शिक्षकों के प्रशिक्षण कार्यक्रम पर जोर दिया गया है और राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत माध्यमिक व उच्च प्राथमिक स्कूलों में भी शिक्षकों की नियुक्ति के लिए ये परीक्षा होनी है। यानी कि अब जो TET होगी वो मैंने कल ही बता दिया था आप लोगों को कि प्राइमरी और जूनियर के साथ साथ में अब माध्यमिक यानी कि टीजीटी और पीजीटी के लिए भी अब TET होगी। तो बहुत सारे बदलाव आपको अब आने वाले अगले TET में ही देखने को मिलेंगी। अब ये देखने वाली बात होगी कि उत्तर प्रदेश की TET में यह पैटर्न लागू होगा या नहीं लागू होगा। बात है 31 मार्च के लिए। और अध्यापकों की अब जो आने वाली भर्तियां हैं उस पर भी बदलाव करना होगा, यानी कि TET के नंबर भी जुड़ सकते हैं, जैसा कि नई शिक्षा नीति में कहा गया है। आगे लिखा कि नई शिक्षा नीति के तहत एनसीटीई द्वारा TET को लेकर के दिशा निर्देश जारी किए जाएंगे और इसके बाद राज्यों को स्कूली शिक्षा तो अब अगले साल से जो है आप लोगों को पाठ्यक्रमों में भी बदलाव देखने को मिलेगा और जो चयन प्रक्रिया है अध्यापकों की उसमें भी बहुत सारे बदलाव देखने को मिल सकते हैं। सरकार भर्तियां करे या ना करे, लेकिन बदलाव बहुत सारे कर रही है। अगली सूचना है संघ लोक सेवा आयोग की परीक्षा की, जिसे सामान्य भाषा में आईएएस प्री बोलते हैं, लेकिन वो UPSC PRE है। लिखा है कि संघ लोक सेवा आयोग द्वारा सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2021 और भारतीय वन सेवा परीक्षा 2021 की संयुक्त अधिसूचना कल यानी कि 10 फरवरी 2021 को जारी की जानी है। आयोग द्वारा जारी वर्ष 2021 के परीक्षा कार्यक्रम के मुताबिक UPSC prelims 2021 notification आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट Gov dot in पर जारी होने के साथ आवेदन की प्रक्रिया 10 फरवरी से शुरू होनी है, यानी कि कल से जो है UPSC prelims के जो आवेदन है वो लेने शुरू हो जाएंगे। और इनका एक मामला था सुप्रीम कोर्ट में चल रहा था और ऑर्डर सुरक्षित है, अभी ऑर्डर आया नहीं है। विद्यार्थियों ने आयु में छूट मांगी थी कोरोना संक्रमण के कारण, लेकिन सरकार ने इन विद्यार्थियों को कोई भी रियायत नहीं दी है। अब देखना यह है कि सुप्रीम कोर्ट क्या ऑर्डर देता है। सरकार ने यह कहा कि हम अटेम्प्ट में या तो मौका दे सकते हैं एक, लेकिन हम आयु में छूट नहीं दे सकते हैं। हालांकि इसके पहले भी दो तीन बार संघ लोक सेवा आयोग आयु में छूट दे चुका है। जब ये सी सेट लागू हुआ था तब दिया गया था और एक बार 1977 में भी दिया गया था। आईएएस प्री यानी UPSC PRE के लिए जो मिनिमम आयु होती है 21 साल होती है, अधिकतम आयु जो होती है वो 32 साल मांगी जाती है। इसमें बहुत सारे पद होते हैं, खासतौर से आईएएस यानी भारतीय प्रशासनिक सेवा, भारतीय विदेश सेवा, भारतीय पुलिस सेवा यानी आईपीएस, भारतीय राजस्व सेवा, भारतीय डाक सेवा, भारतीय डाक एवं तार लेखा सेवा, भारतीय रेलवे यातायात, बहुत सारे इसमें पद होते हैं। तो इसकी जो आवेदन है वो कल से शुरू हो रहा है। लास्ट डेट याद रखिएगा 2 मार्च से 2 मार्च के पहले पहले आप लोगों को आवेदन करना है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गई आज की दो बड़ी अपडेट। एक तो टीईटी में बदलाव की कि अब आने वाला टीटी है वो आपको बदला हुआ देखने को मिलेगा। एक तो तीन चार तरह का टीटी होगा, दूसरा पाठ्यक्रम भी अब बदल जाएगा। ये नहीं पता है कि किस तरीके का बदलाव होगा और क्या होगा। दूसरी सूचना ये है कि UPSC PRE का जो नोटिफिकेशन है वो कल जारी हो जाएगा और जो आयु की छूट वाली बात है वो सब कुछ सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में डिपेंड है। सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है वो भी सुरक्षित है। सरकार के जो वकील हैं उन्होंने कोर्ट में मना कर दिया है, हम आयु में कोई छूट नहीं देंगे। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।